हलो दोस्तों कैसे हो आप सब आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल सिलाई मशीन वाले में आज हम सीखेंगे कि ओवरलॉक मशीन में धागा किस तरीके से डाला जाता है अगर आप एक बिगनर्स हो और आपने पहली बार मशीन लिए तो आपको एक प्रॉबलम आई कि अगर धागा तूट जाता है तो आपको धागा डालते नहीं आएगा तो आप इस वीडियो में बहुत ही आसानी से धागा डालना देखेंगे कि किस तरीके से इस मशीन में धागा डाला जाता है तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लेते हैं पहला धागा जो हमें इस तरीके से इस बंडल में से निकालना है और इस तरीके से उस धागे को उपर के और रखना है उपर के और रखने के बाद आप यहां पर देखिए इस धागे को नीचे से इस तरीके से निकालोगे और फिर यहां से आप इस से ऐसे डाल दोगे, ऐसे डालने के बाद आप इसी धागे को यहाँ पर एक point बना होता है, मतला एक छेद होता है, तो उस छेद में से आप नीचे के और धके लोगे, तो इस तरीके से यह धागा नीचे आ जाएगा, देखिए, यहाँ तक के देखे नीचे आ गया, नीचे आन अब आपको इस तरीके की चिम्टी की ज़रुत पड़े कि इसके बीना इसमें काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, देखिए, यहाँ पर जो दोनों लॉक है, आप इन दोनों लॉक में इस तरीके से फसा होगे, और जो यह चिम्टी है, यह चिम्टी की मदद से आप इस अब इसमें डालने का तरीका होता है, देखिए, इसमें डालने का जो तरीका होता है, वो होता है ऐसा, पहले हम इसमें से निकाल लेते हैं, और इसे बाहर निकालने का थे हम यहाँ पर लगाएंगे गाट, देखिए, इस तरीके से हम इस तर लगा देंगे गाट, तो यह ग करेंगे हम धागे को हमें पीछे से आगी के और निकालना है अब जो हमने गाट लगाई थी वो अब हमारा धागा देखे बराबर पीछे से आगी के और हो गया अब देखे जैसे जैसे इस मशीन चलेगी तो इस तरीके से यहां से धागे को खेचते हुए चलाईगी तो दोस् यहां पर उपर यह देखे ऐसे तो यह proper हमारा एक जगा से धागा निकल चुका है अब हम डालेंगे दूसरी जगा से धागा इसे हम पैक करते हैं अब देखिए अब हम second number का धागा ले लेते हैं तो second number का धागा हम डालेंगे यहां से ऐसे फिर हम आएंगे यहां पर यहां पर भी विसी तरीके से धागे को निकालना है और यहां से घुमाते हुए धागे को इस जगा पर लेना है देखे इस तरीके से और फिर हम यहां से लेंगे पीछे से ऐसे यह देखे इस तरीके से हमने धागे को ले लिया अब धागे को यहां पर लेने के अधा हम यहां से उपपर से धागे को लेंगे देखे ऐसे देखें इस तरीके से हमने धागे को डाला अब यहां से इन दोनों प्लेटों के बीच में से हम धागे को निकालेंगे और देखें यह जो धागा है हम सुई के अंदर लगाएंगे इस तरीके से तो यह हमारे दो धागे बहुत ही आसानी से लग चुके हैं अब यह दोनों धा इसमें भी वही करना है, उपपर लाना है, उपपर लाने के बाद देखे, आपको धागे को इस तरीके से इस जगा पर लाना है, और यहां से ऐसे निकालना है, यह आपने धागा निकाल दिया, यहां पर एक छेद होता है, देखे, यहां पर एक छेद होता है, उस छेद में से आपको इस तरीके से धागा डालना है, मैं आपको दिखाता हूँ, वो छेद कैसा होता है, यह देखे, इस तरीके से वो छेद होता है, तो उस छेद में आपको धागा डालना है, वो छेद में से धागा डालने के बाद, आपको इस जगह पे ऐसा धागा लगालना है, यह पर द्यान दिया जाएगा, देखें यहाँ पर एक rod होती है, यह देखें यह वाली जो rod है, इस प्रीप बना हुआ है आपको दिख रहा है यह जो पाइप, इस pipe में से धागा निकलेगा, तो हम इस pipe में से धागा निकाल लेते, देखे ये हमने पीछे से धागा डालना शुरू किया अब देखे ये पाइप में से धागा आ गया बाहर ये देखे इस तरीके से ये धागा बाहर आ गया ये देखे ये हमने इस में से बराबर धागा डाल दिया और ये धागा इस चिबी में से उपर से नीचे की और आएगा अब देखे इतना तो हमने डाल दिया पर यहाँ पर एक बहुती मतलब डिफिकल्ट चीज होती है जो कि होते हैं यहाँ पर देखे यह वाली चीज यहाँ पर मैं आपको दिखाने के कोशिश करता हूँ यह देखे यह वाली चीज इसमें से धागा डालना पड़ता है तो इसमें थोड़ा सा चेलेंजर वल काम होता है तो हम यहाँ पर भी धागा डाल देते हैं फटक से आपको इस तरीके से एक चिम्टी की ज़रुत पड़ेगी और देखे आप इस तरीके से इसमें धागा डाल देंगे यहाँ पर थोड़ा से मतलो difficult हो जाता है वो धागा डालना अगर आपकी चिम्टी अच्छी रही तो आप बहुत इजीली डाल लोगे चिम्टी में थोड़ा सा अगर वो रहा तो दीखे इस तरीके से हमने इस जगह पर धागा डाल दिया अब यह जो धागाई यहां तक के तो हमने सही डाला है कई सारे लोग धागा डालते हैं पर यहां पर जो रेता है वहां पर धागा डालना भूल जाते हैं अब हम थोड़ा से गुमाते हैं, यहां पर भी देखिए, एक वैसी ही नीडल होती है, जैसे कि हमने डाली थी, तलवार डाइब की, तो उस नीडल पे, भी हमें कैसे लगाना है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहां से, यहां पर देखिए, ऐसे, फिर इस घुमाना है, ऐसे, और फिर देखिए, इस तरीके से पकड़ कर, हमें यहां पर लगा देना है, यहां से देखिए, इस तरीके से धागा डालेंगे, चलिए मैं आपको और अच्छे से दिखाने की कोशिश करता हूँ, यह देखे यह जो याला हिस्सा है इस हिस्से में आपको धागा डालना है तो यह जब इदर आता है तो इदर से बहुत अच्छी तरीके से यह दिख जाता है यह अंदर से बहुत अच्छी तरीके से धागा इसमें से निकल गया अब हम क्या करेंगे मशीन को चला कर देखेंग अब जो हमारी overlock है वो चलने के लिए तैयार हो गई तो दोस्तो हमने इस वीडियो में सीखा कि किस तरीके से overlock machine में धागा डाला जाता है अगर दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को कर दीजे like, channel को कलीजे subscribe इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल स्लाई machine वाले का bell icon बटन दबाना ना भूले मिलते हैं किसी और वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई